दोस्तों यार आज के कंडीशन में Shiba Inu से बेहतर कॉइन शायद मैं किसी को नहीं मानता, क्योंकि हाल ही में जिस टाइप से Shiba Inu सहित मीम टोकन ने बड़ा प्रॉफिट दिया है, तो ऐसे में मैं मान सकता हूं कि यार बिटकॉइन के एक बड़े बुल रन के साथ जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कोई सा कॉइन या कोई सी कैटेगरी देगी वो मीम टोकन देगी। इसमें कोई दोहराई नहीं है, क्योंकि फरवरी में भी हमने यही चीज़ देखने को मिली थी कि किस टाइप से बिटकॉइन बढ़ने के साथ साथ अल्ट कॉइन सीजन की बजाय मीम टोकन सीजन यहाँ पर स्टार्ट हुआ था और मीम टोकन ने अच्छा खासा प्रॉफिट दिया था। और हाल ही अपडेट्स के बाद अब Shiba Inu जबकि तीसरे नंबर पर ट्रेड कर रहा था, अब जाके नंबर वन की पोजीशन पर यहाँ पर आ सकता है। और इसमें Shiba Inu में खासकर बड़े पंप यहाँ पर मारने की जो तैयारी है वो हो चुकी है। ऐसे में यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल आता है कि यार जो Shiba Inu है वो अगर आप Shiba Inu को ट्रेड कर रहे हो, Shiba Inu में पेशेंस रखोगे, धैर्य रखोगे, तो कहीं ना कहीं ये करोड़ों आपको कमा के देगा। लेकिन अगर आप जल्दबाजी करोगे, आप उठापटक करोगे, कभी अपने पोर्टफोलियो को इधर से इधर मॉडिफाई करते रहोगे, तो शायद पूरे क्रिप्टो मार्केट से ही आप कुछ भी नहीं कमा पाओगे। क्योंकि अगर अगर हम देखें तो आगामी दो महीने बाद मार्केट में एक बड़े पंप की एक्सपेक्ट बन रहे हैं, क्योंकि हाल्विंग को छः महीने हो जाएंगे पूरे पूरे, और हिस्ट्री रही है कि छः महीने के बाद मार्केट ने पंप दिखाया है। हर बार हर बार हाल्विंग के बाद छः महीने बाद ही मार्केट पंप हुआ है। तो ऐसे में बिटकॉइन की इस बड़ी रैली का फ़ायदा अगर हम धैर्य के साथ उपयोग करते हैं तो कहीं ना कहीं Shiba Inu भी हमें करोड़ों रुपए कमा के दे सकता है। क्योंकि बड़े क्रिप्टो एक्सपर्ट की तरफ से माने तो Shiba Inu में दो जीरो से लेकर तीन जीरो तक किल होने की बात कही गई है, और जो कि बड़ी बात है। अगर मिनिमम भी टारगेट हम माने तो दो जीरो आसानी से किल इस 2024-25 में शायद हो जाएगी और तीन जीरो तक भी हम मैक्सिमम टारगेट यहाँ पर ले सकते हैं, जो कि मार्केट के हिसाब से काफ़ी बड़ा प्रॉफिट कहलाएगा, क्योंकि अन्य अल्ट कॉइन सीजन में शायद ही इस टाइप का पंप देखने को मिले। ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट में अभी बहुत ज़्यादा सिचुएशन चल रही है, क्योंकि कॉइन की मात्रा बहुत ज़्यादा है, इन्वेस्टर बढ़ चुके हैं। तो ऐसे में जो कॉइन अभी हाल ही में जो कुछ नए चीज़ें लेके आएगा उसी के साथ इन्वेस्टर हो लेंगे, और जो सबसे तेज़ी से बढ़ेगा ऑब्वियसली उसके साथ भी इन्वेस्टर हो लेंगे। और इसीलिए कुसामा की तरफ से कम्युनिटी को लेकर हमेशा रिएक्शन पर रिएक्शन आते रहते हैं। अगर आप जो है Shiba Inu का ट्विटर हैंडल या फिर सोशल मीडिया हैंडल फॉलो करते हैं एक्स पर, तो आपको ये चीज़ें मालूम पड़ेगी कि कुसामा कैसे कम्युनिटी को एक तरीके से अप टू डेट रखना चाह रहे हैं, उनके मन में Shiba Inu के प्रति एक तरीके से एक अच्छा क्रेज बनाए रखना चाहते हैं और इसीलिए कम्युनिटी के साथ एक जुड़ाव महसूस करवाना चाहते हैं। और इसीलिए कुसामा ने शिब समुदाय को एक आश्वासन जरूर यहाँ पर दिया है।
जैसे कि अगर आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि जून से शिब के खराब प्रदर्शन के बाद से इन मंदी के संकेतों के साथ निवेशकों ने शिब सिक्का की कीमत में एक स्थायी पलटाव की उम्मीद जारी रखी है। ठीक है, ऑब्वियसली रखी है। और हालांकि हाल ही के दिनों में Shiba Inu की बर्न दर में ग्रोथ यहाँ पर जो है देखने को मिली है और बताया गया है कि अब स्थिति तंत्र अभी भी मूल्य स्थिति में तब्दील नहीं हो पाया है। और कुसामा ने कहा है कि शिब की कीमत के कम कीमत के बावजूद सदस्यों ने कम्युनिटी जो समुदाय के सदस्यों ने उम्मीद बनाए रखी है, क्योंकि Shiba Inu टीम धैर्य रखने का आह्वान करती है। तो यहाँ पर शिबा टीम बेसिकली पेशेंट की ही बात यहाँ पर कर रही है कि पेशेंट रखो। और शियोतोशी कुसामा ने आश्वासन भी दिया है कि जो डेवलपमेंट टीम है मीम कोइन सामने आने की चुनौतियों को हल करने पर केंद्रित है और जो डेवलपमेंट है उस पर अधिक ध्यान दे रही है। तो यहाँ पर देखिए इस टाइप की बातें अगर कम्युनिटी से कोई कोर टीम करती है ना तो उसका बहुत ज़्यादा एडवांटेज उस टोकन को भी मिलता है। और कुसामा इस बात को जानते हैं, जिस टाइप से अभी मार्केट में बिटकॉइन के हाल्विंग के बाद एक बुल रन की एक्सपेक्ट बन रहे हैं जो अक्टूबर से संभवतः शुरू हो जाएगा, उसको देखते हुए इस टाइप का मैसेज कहीं ना कहीं कम्युनिटी को एक तरीके से होप क्रिएट करता है। और ख़ुद कुसामा यहाँ पर धैर्य के साथ उम्मीद बनाए रखना चाहते हैं ताकि कम्युनिटी इसका भरपूर फ़ायदा मिल सके। और देखिए एक चीज़ यहाँ पर, दो चीज़ें यहाँ पर मिल रही है। एक तो कि अगर आप पेशेंट रखते हैं तो इसका फ़ायदा इन्वेस्टरों को सभी को मिलेगा, क्योंकि कुसामा भी यही चाह रहा है कि जो एग्जिस्टिंग यूज़र, एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर है Shiba Inu के, वो पेशेंट रखो, बेचो मत। और नए इन्वेस्टर जब बुल रन शुरू होगा तो आएंगे ना, तो उसकी मदद से Shiba Inu में बड़ा पंप यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर पुराने या जो एग्जिस्टिंग हम कहे इन्वेस्टर निकलेंगे तो कहीं ना कहीं मार्केट में नए यूज़र आएंगे तो उसका भरपूर फ़ायदा नहीं हो पाएगा और बाइंग सेलिंग दोनों बराबर रहेगी तो प्राइस नहीं बढ़ पाएगी। तो कहीं ना कहीं अगर हमें करोड़ों कमाना है तो हमें धैर्य बनाए रखना पड़ेगा, हमें शिबा का साथ देना पड़ेगा, क्योंकि अगर शिबा का साथ दिया तो हम भी उसमें कहीं ना कहीं बहती गंगा में हाथ धो पाएंगे। और आज की कंडीशन में यही है। इसीलिए मैं आज मेरा स्वास्थ्य भी ठीक नहीं है, सर्दी जुकाम खांसी हो रही है, उसके बावजूद आपको मैं अपडेट दे रहा हूँ। और इसीलिए दे रहा हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पर होल्ड कर रखा है। प्राइस भले ही छत्तीस तेरह के लेवल पर है, चार जीरो के साथ दो साल पुरानी प्राइस है, लेकिन मार्केट में अभी कोई से भी क्रिप्टो करेंसी ऐसा प्रॉफिट नहीं दे रहा है जिससे कि Shiba Inu से हम दूसरे टाइप से सोचें। तो ऑब्वियसली मार्केट में एक तरीके से एक होप यहाँ पर क्रिएट है और उसका कहीं ना कहीं असर भी मार्केट के ऊपर मिलेगा और Shiba Inu उसका भरपूर फ़ायदा आप लोगों को देगा। यहाँ पर एक चीज़ गौर करने वाली बात यह है कि यहाँ पर बर्न पोर्टर के ऊपर भी यहाँ पर बात कही गई है कि जिस टाइप से Shiba Inu का बर्न पोर्टर यहाँ पर जो है एक तरीके से पोटेंशियल लेकर आया है, क्योंकि ट्रेडिंग वॉल्यूम के आंकड़े मीम कोइन बाजार में बढ़ती गतिविधि का संकेत भी यहाँ पर दे रहे हैं और खरीदार और विक्रेता अपनी पोजीशन बदल रहे हैं।
और कीमत में जल्द ही एक बदलाव की उम्मीद भी यहाँ पर की जा रही है, जो कि किसी भी दिशा में जा सकती है। और अभी हाल ही में हमने देखा है कि व्हील्स भी Shiba Inu में एक दिलचस्पी लेती हुई दिखी थी और यहाँ पर भले ही इन्होंने कहा है कि किसी भी दिशा में जा सकती है, लेकिन मैं यहाँ पर कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूँ कि Shiba Inu ऊपर ही जाएगा, नीचे जाने की कोई वजह नहीं है। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ये जो पॉइंट अभी जिस प्राइस पर Shiba Inu है वो एक सपोर्ट का ही काम कर रहा है काफ़ी समय से। प्राइस इस सपोर्ट के लेवल पर आने के बाद कभी भी गिरी नहीं है, तो ऑब्वियसली सपोर्ट तो नीचे मिल गया है। अब सपोर्ट के नीचे और कितना टूटेगा मार्केट? ऑब्वियसली मार्केट में बुल रन की आहट बिटकॉइन में दिख ही रही है, तो ऊपर की तरफ ही मार्केट जाएगा। भले अभी बिटकॉइन उनसाठ हज़ार पर आ चुके हैं, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मार्केट में जैसे ही पोजीशन अभी कई बार बनी है और इसी टाइप से मार्केट ने पंप दिखाया है, तो ऑब्वियसली मार्केट किसी भी समय बड़े पंप के साथ आगे की तरफ चले जाएगा। थोड़ा सा वेट करने की आवश्यकता है। जैसे ही बड़े इन्वेस्टर यहाँ पर सक्रिय होते हुए दिखे, एंट्री बनाने लगे, तो छोटे इन्वेस्टर तो ऑटोमेटिक व्हील्स की तरफ से यहाँ पर कूद पड़ेंगे। और, और अगर हम देखें जब बिटकॉइन बढ़ेगा ना तो अल्ट कॉइन में सबसे तेज़ी जिसमें कॉइन में मिलेगी ना वो मीम टोकन में मिलेगी, और मीम टोकन में भी Shiba Inu में मिलेगी, क्योंकि हाल ही के जो अपडेट है ना Shiba Inu में, उन अपडेट्स ने कहीं ना कहीं मीम टोकन इन्वेस्टरों को सोचने पर मजबूर कर दिया है। और ज़्यादातर इन्वेस्टर अब ये सोचने में लगे हैं कि यार Shiba Inu का साथ नहीं छोड़ना है, क्योंकि इतनी बड़ी इतनी एक्टिव टीम शायद किसी को नहीं मिलेगी। कौन सा मीम टोकन आपको बता दो मुझे जिसकी इतनी एक्टिव टीम दिख रही है Shiba Inu जितनी, कुसामा जितनी, मतलब छोटे से अपडेट के ऊपर भी कुसामा यहाँ पर स्टेटमेंट दे देते हैं, तो इससे बड़ी बात और क्या है। तो इन्वेस्टर भी देखिए आजकल हर इन्वेस्टर समझदार है, आप भी वीडियो देख रहे हैं, आपको भी बहुत सारी नॉलेज है, आपको भी ये पता है कि यार किस कॉइन में इन्वेस्ट करना चाहिए, किस में नहीं और कब करना चाहिए। और यही खास बात आज के कंडीशन में मार्केट में बनी हुई है। तो इन्वेस्टर जब एक टाइप के सोचते हैं ना तो उस कॉइन में गिरावट आती है या फिर पंप आता है। तो ऑब्वियसली अभी मार्केट एक सकारात्मक पॉजिटिव ऊपर जा रहा है, तो ऑब्वियसली Shiba Inu में भी पंप देखने को मिलेगा। पेपे में अगर ये ये आंकड़ा 30 दिन का आंकड़ा मैं कई बार अभी 2-3 वीडियो से बता रहा हूँ कि 30 दिन में किस टाइप से मार्केट ने यहाँ पर दिखाया है कि कौन सा कॉइन सबसे तेज़ी से गिरा है, जिसमें Shiba Inu ने बाजी मार ली है। तो ये चीज़ें हैं कि कहीं ना कहीं मार्केट में असर तो है Shiba Inu का, जो कि हाल ही अपडेट के आधार पर हुआ है, जैसे शिबा हब का जिक्र होना, DAO का लॉन्च होना, जो कि कम्युनिटी को अपनी बात फोरम तक पहुंचाने का एक मौका दे रहा है। उधर देखें तो शिबा बर्निंग, शिबा टॉर्च का लॉन्च हो जाना, बहुत सारे अपडेट है। और इसी दिशा में देखें तो फ्लोकी ने भी मार्केटिंग पर एक दाव चला है जिसमें कहा है कि 75% बर्निंग हम करने वाले हैं, तो इसमें भी अभी एक साल लग जाएगा।
क्योंकि Shiba Inu ने पिछले साल बोला था हम बर्निंग करेंगे, बर्न मैकेनिज्म लाएंगे कुछ, जो शिबा टॉर्च अब जाके लॉन्च हुआ है एक साल बाद। तो फ्लो की जब एक साल बाद बर्न पोर्टल आएगा तब तक तो बुल रन ही ख़त्म हो जाएगा, जो कि अक्टूबर तक, अगले साल 25 तक चलेगा, अक्टूबर सितंबर तक, तब तक तो खेल ही ख़त्म हो जाएगा। पेपे कुछ कर नहीं रहा है, कोई टीम का कोई अपडेट नहीं है। रही बात डॉग, तो एक नया कॉइन है, कभी भी रिस्की हो सकता है ये। बोंक का कोई अता पता नहीं है, बोंक एक सस्टेनेबल रिटर्न देगा तो दे देगा, क्योंकि सोलाना के साथ है। सोलाना कॉइन अभी बोंक पर इतना फोकस भी नहीं कर रहे, तो कुल मिला के शिबा ही एक विकल्प बनता है, ठीक है। तो शिबा ही एक विकल्प बचता है और इसीलिए मैं कह रहा हूँ Shiba Inu के साथ अगर धैर्य के साथ लगे रहे ना और जुड़े रहे इसके साथ, तो ये करोड़ों आपको कमा के दे देगा, इसमें कोई दोहराई नहीं है। चीज़ें बहुत सटीक दिख रही है। वीडियो को अगर एक दो बार और देखोगे आपको चीज़ें पूरी समझ में आ जाएगी। तो पेशेंट के साथ लगे रहो, इस चैनल के साथ जुड़े रहो, सब्सक्राइब कर लेना नहीं किया है तो हर अपडेट आपको मिलती रहेगी, जिससे कि आपको फ़ायदा मिलेगा। मिलते नई वीडियो में, नमस्कार।